Hello friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक नए क्रिएटर हैं, आपने अभी नया नया अपना यूट्यूब चैनल शुरू किया है, आपको अभी एक दो महीने ही हुए हैं अपने यूट्यूब चैनल को शुरू किए हुए, लेकिन आपने अभी तक अपने चैनल के ऊपर चैनल आर्ट नहीं लगाया, channel banner नहीं लगाया है, आपको ये पता ही नहीं है कि चैनल आर्ट या channel banner क्या होता है, इसको हम कैसे बनाते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहता हूं कि जब भी कोई भी हमारे चैनल के ऊपर विजिट करता है तो हमारे चैनल की जो होम स्क्रीन होती है उसमें टॉप पर हमें एक बड़ा सा पोस्टर नज़र आता है जिसे हम channel banner कहते हैं या चैनल आर्ट भी कहते हैं। तो फ्रेंड्स, इसका सबसे बड़ा बेनिफिट ये है, अगर आप चैनल आर्ट channel banner है जो वो अच्छा होगा, मतलब देखने वाले को अगर ऐसा लगे कि वो एक प्रोफेशनल लुक लग रहा है तो वो आपके चैनल की वीडियोस को भी वॉच करेगा, उसके साथ साथ आपके व्यूज़ भी बढ़ेंगे और आपकी वीडियोस उसे अच्छी लगेंगी, आपका कंटेंट अच्छा लगेगा तो आपके चैनल को सब्सक्राइब भी करेगा। तो इसलिए channel banner को बनाना आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको यही सिखाने वाला हूँ कि आप किस तरीके से अपने यूट्यूब चैनल के लिए चैनल आर्ट बना सकते हैं। चैनल आर्ट और channel banner एक ही चीज़ होती है। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन के स्क्रीन के ऊपर। तो इसमें हमें सबसे पहले प्ले स्टोर के अंदर जाना है, प्ले स्टोर पे क्लिक करना है और हमें अपने फ़ोन के अंदर एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना पड़ेगा जिसका नाम है canva। बहुत ही कमाल की एप्लीकेशन है। इससे आपका जो youtube banner है, आप इससे काफ़ी सारी चीज़ें कर सकते हैं, वो सब मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। तो इस तरीके से इसे ओपन कर लेना है और आपको इंस्टॉल कर लेना है। मैंने इसे इंस्टॉल किया हुआ है, तो मैं यहाँ पे सीधा ओपन पे क्लिक करूँगा। उससे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ, ये काफ़ी अच्छी ऐप है। 4.5 की रेटिंग है इसकी और 100 मिलियन डाउनलोड हैं, 100 मिलियन से भी ज़्यादा। ठीक है, तो ये काफ़ी कमाल की एप्लीकेशन है। तो इसमें मैं ओपन के ऊपर क्लिक करूँगा तो इस तरीके का होम स्क्रीन आपको यहाँ पे canva एप्लीकेशन में देखने को मिलेगी। आप देख सकते हैं यहाँ पे इंस्टाग्राम पोस्ट, ठीक है, पोस्टर्स, स्टोरीज़, प्रेजेंटेशन, आप काफ़ी सारी चीज़ें इससे कर सकते हैं जो कि फ्री में है। ठीक है, इसका पेड भी है लेकिन हम पेड नहीं, सिर्फ फ्री वाले यूज़ करेंगे। प्रो वर्जन में इसका सारा पेड का है सारा। ठीक है, तो हम सिर्फ फ्री वाला यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे हमें यूट्यूब के लिए चाहिए, तो हम यहाँ पे सोशल मीडिया वाले पे क्लिक करेंगे। हमें पोस्टर बनाना है यूट्यूब का, तो हम यहाँ पे इस तरफ स्क्रॉल करेंगे।
ठीक है, यहाँ पे फेसबुक कवर, इंस्टाग्राम रील्स, सारी चीज़ें आप देखिए, थंबनेल भी बन सकता है, यूट्यूब की सारी चीज़ें आप यहाँ से किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म की बना सकते हैं। हमें यहाँ पे यूट्यूब चैनल आर्ट बनाना है तो हमें इसके ऊपर क्लिक करना है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे सामने काफ़ी सारे टेम्पलेट आ गए हैं। ठीक है, जो बैनर के टेम्पलेट हैं चैनल आर्ट के, आप चाहें तो इसमें से भी कोई चूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको ब्लैंक में करके दिखाऊंगा और इसका भी बता दूंगा लास्ट में, ठीक है, कि इससे हम कैसे यूज़ करके बना सकते हैं। या मैं सबसे पहले आपको इसी से बता देता हूँ। जैसे हमें ये वाला एक सिलेक्ट कर लेता हूँ मैं, जिस पे फ्री लिखा हुआ है वो मैंने सिलेक्ट कर लिया है। तो यहाँ पर ये इस तरीके से ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे नीचे आपको प्लस का एक आइकन दिखाई देगा, आपको सिंपल इस प्लस वाले आइकन के ऊपर क्लिक करना है और आपके सामने जैसे कंप्यूटर में ही खुलता है वैसे मोबाइल में खुल गया है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे टेम्पलेट्स एलिमेंट्स हैं, यहाँ पे यहाँ से एलिमेंट्स ले सकते हैं आप कोई भी। यहाँ पे गैलरी में जाके कोई फ़ोटो डाल सकते हैं इसमें। उसके बाद यहाँ पे टेक्स्ट है, अपलोड्स है, काफ़ी सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। ठीक है, जैसे ये टेम्पलेट्स हैं, तो मैं यहाँ पे टेक्स्ट डालना चाहता हूँ, तो यहाँ से मैं ऐड ए हेडिंग करूँगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके से यहाँ पे टेक्स्ट डल जाता है। तो मैं अभी इसको डिलीट कर देता हूँ, नीचे डिलीट का ऑप्शन है। मैं इसी पे इस रीड द म्यूज़िक पे क्लिक करूँगा। ठीक है, और मैं इसकी जगह कुछ लिखना चाहता हूँ रीड द म्यूज़िक की जगह, तो मैं यहाँ पे इसे कट कर दूँगा और यहाँ पे जो मेरे चैनल का नाम है वो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ। जैसे मेरे चैनल का नाम मैं लिख देता हूँ। ठीक है, इस तरीके से ये देखिए, ये सिंपल है, सिर्फ हमने टेम्पलेट उठाया, यहाँ पे नाम चेंज किया, यहाँ पे इन बिटवीन इसको हम हटा सकते हैं। ठीक है, इसको इस तरीके से सिलेक्ट कर लेंगे और इसको इस तरीके से यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसको यहाँ से रिमूव कर देंगे और बाहर एक बार टैप कर देंगे। तो ये आप देख सकते हैं, ये सिंपल हमने सिर्फ टेम्पलेट यूज़ किया और हमारा एक प्यारा सा बैनर यहाँ पे बनके तैयार हो गया है। ठीक है, ये बीच वाला पोर्शन हमें मोबाइल में भी दिखाई देगा। तो ये भी मैं आपको सारा बताऊंगा क्या साइज़ लेना चाहिए आपको। ठीक है, वो मैं आपको अभी ब्लैंक करके बना के दिखाऊंगा जब आपको और अच्छे से समझ में आएगा। तो इस तरीके से आप कोई भी टेम्पलेट चूज़ कर लें अपने चैनल की कैटेगरी के अकॉर्डिंग और आप उसे यहाँ पे, अब यहाँ पे ऊपर डाउनलोड का ऑप्शन है, आपको सिंपल इस डाउनलोड वाले पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको इसे सेव पे क्लिक कर देना है। इससे एच डी क्वालिटी का आपका बैनर बन के तैयार हो जाता है, साइज़ भी इसका अच्छा रहता है। ठीक है, एच डी में बनती है इससे इमेज। अब ये गैलरी में सेव हो गया है। उसके बाद होम स्क्रीन पे आ जाएंगे वापस।
अब मैं आपको ब्लैंक लेके दिखाता हूँ। हमने YouTube channel art select कर रखा था, ठीक है, और यहाँ पे ये ब्लैंक का ऑप्शन आ रहा है। हमें सिंपल इस ब्लैंक वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। तो ये इस तरीके से खुल जाता है। ये ब्लैंक का साइज़ होता है, ये साइज़ भी मैं आपको अभी बताऊंगा। अभी ये ऑटोमेटिक आ जाता है इसमें, इसको मैं अभी नीचे कर देता हूँ। तो इस तरीके से इसे नीचे कर दिया मैंने। ये ब्लैंक स्क्रीन आपके सामने आ रखी है, ठीक है, ये वाली जो आपको दिखाई दे रही है यहाँ पे। तो हमें यहाँ पे सिंपल प्लस पे क्लिक करके अपनी गैलरी में से अगर हमारे पास कोई इमेज है तो हम सबसे पहले गूगल में जाके अपने YouTube channel art वहाँ पे डालेंगे। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, मैंने दो इमेज डाउनलोड कर रखी हैं। तो मैं सिंपल गैलरी पे क्लिक करूँगा और उस इमेज को यहाँ पे पेस्ट कर दूँगा। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, मेरी जो वो इमेज है ये रही। तो आप देख सकते हैं ये इमेज यहाँ पे आ चुकी है। तो इस पर हमें इसे बड़ा कर देना है पकड़ के, जो इसका साइज़ है पेज का जो हमने सेलेक्ट किया है। तो ये इस तरीके से पूरे पे आ गई। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो मैंने साइज़ लिया है, ये भी जो टेम्पलेट हमने सेलेक्ट करी है ब्लैंक वाली 2560 इंटू चौदह सौ चालीस इसका साइज़ होता है। जो टीवी की स्क्रीन पे अगर हम अपने यूट्यूब चैनल को देखेंगे तो ये पूरी स्क्रीन हमें दिखाई देगी। और अगर हम मोबाइल पे और डेस्कटॉप पे देखेंगे तो ये बीच वाली स्क्रीन हमें दिखाई देगी जो ब्लू में आपको दिख रही है, लाइट ब्लू में। और टैबलेट में देखेंगे तो ये जो डार्क है हल्की ब्लैक, यहाँ तक आपको स्क्रीन दिखाई देगी बीच से लेके। और डेस्कटॉप मैक्स में आपको पूरी ये बीच की पट्टी दिखाई देगी अगर हम डेस्कटॉप में देखेंगे तो। ये इस तरीके से साइज़ होता है इसका। तो हमें जो भी लिखना है वो इस ब्लू वाले पोर्शन के अंदर लिखना है। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले लिख ही लेता हूँ। वैसे मैंने एक थीम भी डाउनलोड कर रखी है, ये इमेज भी मैंने गूगल से ही डाउनलोड की है। तो आप भी इसे गूगल पे सर्च कर लें YouTube channel art size images में जाके, तो आपको ये इमेज मिल जाएगी और आप उसे डाउनलोड कर लेना। उसके बाद आप एक जो भी आप, आप थीम लेना चाहते हैं यूट्यूब गूगल सर्च से, वहाँ से मैंने एक इमेज डाउनलोड कर रखी है, आप भी उसे डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है, गूगल पे जाके। या फिर मैं आपको इन दोनों के लिंक भी दे दूँगा, अगर हो सकेगा तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा इन दोनों इमेजेस के, तो आप वहाँ से जाके भी दोनों को डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे हम जैसे अब फिर से प्लस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम नीचे देख सकते हैं आप, यहाँ पे हमें टेक्स्ट लेना है, अपने चैनल का नाम डालना है हमें। यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे ऐड ए हेडिंग पे क्लिक करना है। उसके बाद हम यहाँ पे अपने चैनल का नाम लिखेंगे। तो जैसे मैं अपने ही चैनल का इस पे ऐड ए हेडिंग पे क्लिक कर लेंगे एक बार, तो ये इस तरीके से आ जाता है। इसको पूरा टैप करके रखेंगे।
यहाँ पे हम अपने चैनल का नाम लिख लेते हैं 31 टेक। तो ये मेरे चैनल का नाम है, मैं सिंपल यही ले लेता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे बाहर टैप कर देना है। अगर आप इसका कलर चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे इस पर टैप करके आपको नीचे यहाँ पे देख सकते हैं आप फंट भी यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। आप कोई और फॉन्ट लिखना चाहते हैं तो फ्रंट फंट पे क्लिक करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं जो भी फ्री वाले हैं उनके आगे आपको ऐसे जो ये साइन बना हुआ है, साइन बना हुआ नहीं दिखाई देगा। जैसे ये वाला है नीचे एलिस रेगुलर, इसको सिलेक्ट कर सकते हैं आप, या फिर एलिस ले सकते हैं। जो सा आपको अच्छा लगे वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैं सिंपल बना के आपको दिखा रहा हूँ, तो मैं अभी आपके लिए सिंपल ओपन वाला ही ले लूँगा वापस। ये ऊपर ही है ओपन सैन एक्स्ट्रा बोल्ड, ये जो इसका डिफ़ॉल्ट है वही मैंने सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। यहाँ से कैंसिल कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे फंट साइज़ है, आप इसको छोटा बड़ा कर सकते हैं। जैसे ये फंट साइज़ पे क्लिक किया मैंने तो आप इस तरीके से इसे छोटा बड़ा कर सकते हैं, और जहाँ पे रखना चाहें वो आप यहाँ पे पकड़ के इसे रख सकते हैं, ठीक है। मैं इसे सेंटर में ही रखना चाहता हूँ, ठीक है। अभी आप पीछे वाली इमेज पे ध्यान ना दें, वो हम हटा देंगे बाद में, तो हम इसे ये सेंटर पे ही रख लेंगे। जहाँ पे हम रखना चाहते हैं वहाँ इसे पकड़ के रख सकते हैं हम, ठीक है। पूरी स्क्रीन पे घूम सकती है ये कहीं भी, तो हम इसे यहाँ सेंटर में रख लेंगे। उसके बाद इसका साइज़ हम यहाँ पे डिसाइड कर लेंगे कि आपको कितना बड़ा रखना है। जैसे मैं इसे इतना बड़ा यहाँ पे रख लेता हूँ इसका साइज़, ठीक है। 98 रख लिया मैंने, या फिर 100 रख सकते हैं, आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे कलर है, अगर आप चाहते हैं इसका कुछ और कलर करना तो आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। जैसे मैं वाइट करना चाहता हूँ, क्योंकि मैंने जो इमेज जो ली है वो डार्क ब्राउन में है, ठीक है, तो इसलिए मैं वाइट सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आप यहाँ से फॉर्मेट चेंज कर सकते हैं, इफेक्ट लगा सकते हैं, इसमें सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद आप इसमें और भी कुछ लिखना चाहें तो वो भी आप लिख सकते हैं। जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे बाहर हम टैप कर लेंगे एक बार, फिर से प्लस पे जाएंगे और फिर से हम टेक्स्ट वाले पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप कोई इमेज भी अपलोड कर सकते हैं इसके अंदर, जैसे ये दो इमेज अपलोड की हुई हैं मैंने, ठीक है। यहाँ पे टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, उसके बाद आप ऐड ए हेडिंग के अंदर जाएंगे और यहाँ पे और भी कुछ लिख लेते हैं हम। जैसे यहाँ पे सब्सक्राइब ये लिख लेते हैं, इसको बाहर क्लिक कर लेंगे, ठीक है। इसका कलर भी चेंज कर लेते हैं, एक बार इसको सिलेक्ट कर लेंगे क्लिक करके और इसको मूव कर लेंगे। इसका जो हम साइज़ है फंट साइज़ पे क्लिक करेंगे, इसका साइज़ छोटा कर लेंगे, इतना, ठीक है, 69 रख लेते हैं। उसके बाद हम इसका कलर चेंज कर लेंगे, रेड कलर कर लेते हैं या फिर हम येलो कलर कर लेते हैं। ओके, उसके बाद हम इसे उठा के यहाँ पे रख देंगे, यहीं पे लिख देता हूँ या इसमें और एडिट कर देता हूँ, इसी में लिख देता हूँ, मैं आपको सिखाने के लिए ही बना रहा हूँ वैसे। ठीक है, हम सिंपल सब्सक्राइब पे ही क्लिक करेंगे डबल, और उसके बाद यहाँ पे लिखेंगे और इसको पकड़ के हम बिल्कुल आगे ले आए लाइक। ठीक है, लाइक एंड सब्सक्राइब कर देता हूँ मैं, इकट्ठा ही लिख देता हूँ। ठीक है, बार बार क्या लिखूँगा। तो यहाँ पे हम फिर से इसे पकड़ेंगे और इसे इसके सेंटर में ले आएंगे यहाँ पे इस तरीके से, लाइक एंड सब्सक्राइब। उसके बाद हम यहाँ पे इमेज डालना चाहते हैं तो हम फिर से प्लस पे क्लिक करेंगे और यहाँ से हम गैलरी के अंदर जाएंगे और यहाँ से मैं एक इमेज सेलेक्ट कर लेता हूँ अपनी। जैसे मैंने ये वाली इमेज यहाँ पे डाल दी है। ठीक है, इसको यहाँ पे मैं साइड में कर दूँगा। ठीक है, यहाँ पे पकड़ के इसे साइड में हम कहीं भी कर सकते हैं। इसके साइज़ को हम छोटा बड़ा कर सकते हैं साइड से पकड़ के। तो मैं इसको यहाँ पे लगाना चाहता हूँ। ठीक है, यहाँ पे थोड़ा सा और बड़ा कर दूँगा इस तरीके से और सेट कर देता हूँ। इस तरीके से लगा देंगे और फिर से पकड़ के इसे हल्का सा नीचे कर लेंगे। यहाँ पे ये सेट हो गई इमेज। अब इसके बाद हमें क्या करना है, अब मैं आपको जो आपने इमेज डाउनलोड करी है, जो मैंने इमेज डाउनलोड करी है वो मैं इंपोर्ट करता हूँ और इस पीछे वाले को हटाना है हमें। तो हमें सिर्फ फिर से प्लस पे क्लिक करना है और उस इमेज को मैं यहाँ पे डाउनलोड कर देता हूँ। ये रही वो इमेज, इसे भी इंपोर्ट कर दिया मैंने। अब इसको मुझे बैक साइड में रखना है तो मैं पहले इस वाली इमेज को यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ और इसे डिलीट कर देता हूँ। इसके बाद मैं इस वाली को सिलेक्ट कर देता हूँ और इसमें हमें यहाँ पे स्क्रॉल करना है नीचे। ठीक है, और ये पोजीशन का एक ऑप्शन आता है, पोजीशन। इसके बाद हमें यहाँ पे सबसे पीछे भेजना है इस इमेज को जो हमने अभी डाली है, तो इसे टू बैक कर देंगे हम। तो आप देख सकते हैं सारी इमेज पूरी पीछे आ गई। ठीक है, अब इसे यहाँ पे पूरा पकड़ के यहाँ तक जितना ये साइज़ है हमारा टेम्पलेट का उस साइज़ तक ले आएंगे इसको हम। थोड़ा सा बढ़ा गया, ये आ गया अब। ठीक है, तो बिल्कुल भी इसे आपको वो नहीं करना बिल्कुल भी। ठीक है, ये इस तरीके से आ गया, आप देख सकते हैं ये कितना अच्छा लग रहा है। तो ये देखने में अब काफ़ी अच्छा लग रहा है। ठीक है, तो ये इतना जो पोर्शन हमने बनाया है ये हमारा फ़ोन के ऊपर भी दिखाई देगा और भी आप यहाँ पे काफ़ी सारी एडिट कर सकते हैं। तो ये सिंपल एक बैनर जो है आपके यूट्यूब चैनल के लिए आप फटाफट बना सकते हैं अपने मोबाइल से। उसके बाद आपको सिंपल यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करना है और इसे सेव पे क्लिक करना है।
यहाँ पे ये सेव हो चुका है। तो फ्रेंड्स, अब आपने ये सीख लिया होगा कि आप किस तरीके से अपने मोबाइल फ़ोन से ही अपने यूट्यूब चैनल के लिए आप channel banner या channel art बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी, कोई भी क्वेश्चन है आपके माइंड में तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे एक लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.